हेलो दोस्तों, आज मैं अपने प्यारे प्यारे दोस्तों के लिए लेकर आई हूँ short stories with moral. मतलब ये कि इससे आपका मनोरंजन भी होगा और नैतिक शिक्षा भी मिलेगी, जो कभी ना कभी ज़िंदगी में आपके काम आएगी। तो आइए सुनते हैं कहानी मेरी जुबानी। कहानी का नाम है शेर का आसन। एक दफ़ा एक जंगल में एक शेर रहता था, जो कि जंगल का राजा था। वह अपने जंगल में सबको डरा कर रखता था। शेर बहुत ही भयंकर और बलशाली था। एक दिन शहर का राजा जंगल में घूमने गया। शेर ने देखा कि राजा हाथी पर आसन लगाकर बैठा है। शेर के मन में भी हाथी पर आसन लगाकर बैठने का उपाय सूझा। शेर ने जंगल के सभी जानवरों को बताया और आदेश दिया कि हाथी पर एक आसन लगाया जाए। बस फिर क्या था, सभी जानवर जुट गए आसन लगाने पे और जल्द ही उन्होंने हाथी के ऊपर शेर के लिए आसन लगा दिया। जैसे ही शेर उछलकर हाथी पर लगे आसन में जा बैठा और हाथी ने जैसे ही आगे अपना कदम बढ़ाया तो आसन हिल गया और शेर नीचे धड़ाम से गिर गया। शेर की टांग टूट गई। शेर खड़ा भी नहीं हो पा रहा था। ऐसे ही उसने दुखी हृदय से कहा, इससे अच्छा तो पैदल चलना ही ठीक रहता है। इससे हमें क्या शिक्षा मिलती है? Never leave your own personality and also not try to copy anyone's identity. मतलब ये कि जिसका काम उसी को साजे। शेर ने आदमी की नकल करनी चाहिए और परिणाम गलत साबित हुआ।